नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। जिस संपादकीय पर आज हम चर्चा करने वाले हैं उसका शीर्षक है रोल इट बैक, और इस संपादकीय को लिया गया है Indian Express से, और यह संपादकीय gs paper 2 में शामिल विषय संसद और राज्य विधायिका, संरचना, कार्य, कार्य संचालन, शक्तियाँ एवं विशेषाधिकार और इनसे उत्पन्न होने वाले विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार क्या है? इसका आधार है उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध धर्म संपरिवर्तन प्रतिषेध अध्यादेश 2020। तो मामला यह है कि उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा गैर कानूनी धर्मांतरण की घटनाओं पर रोक लगाने के लिए एक अध्यादेश लाया गया है, और जो अध्यादेश लाया गया है उसका नाम है उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध धर्म संपरिवर्तन प्रतिषेध अध्यादेश 2020 या prohibition of unlawful conversion bill 2020। यहां यह बात महत्वपूर्ण है कि पिछले वर्ष राज्य विधि आयोग के द्वारा उत्तर प्रदेश सरकार को रिपोर्ट सौंपी गई थी, और उसी रिपोर्ट में Uttar Pradesh freedom of religion act 2019 के नाम से एक मसौदा भी था, जिसमें यह प्रस्तावित किया गया था कि अगर एकमात्र विवाह के उद्देश्य से धर्मांतरण किया जाता है तो फिर इस प्रकार के प्रत्येक विवाह को शून्य घोषित किया जाए। अब यहां यह उल्लेखनीय है कि गैर कानूनी धर्मांतरण को रोकने के लिए उत्तर प्रदेश पहला भाजपा शासित राज्य है, और विवाह केंद्रित इस धर्मांतरण को love jihad की भी संज्ञा दी जाती है। तो ऐसा माना जा रहा है कि इस love jihad के विरुद्ध भाजपा शासित अन्य राज्यों जैसे मध्य प्रदेश, हरियाणा और कर्नाटक में भी ठीक इसी प्रकार के कानून बनाए जाने की संभावना है। अब जरा इस अध्यादेश के कुछ प्रावधानों पर गौर करते हैं। जैसे देखिए, पहला प्रावधान यह है कि अगर बलपूर्वक धर्म परिवर्तन कराया जाता है तो ऐसे प्रत्येक बलपूर्वक धर्म परिवर्तन कराने पर 15,000 रुपए के जुर्माने के साथ 1 से 5 साल तक की जेल की सजा हो सकती है। दूसरा प्रावधान देखिए क्या कहता है कि एससी और एसटी समुदाय के नाबालिगों और महिलाओं के धर्मांतरण कराने पर 25,000 रुपए जुर्माने के साथ-साथ 3 से 10 साल तक की जेल हो सकती है। तीसरा प्रावधान कि अगर बलपूर्वक सामूहिक धर्मांतरण कराया जाता है तो पचास हजार रुपए के जुर्माने के साथ साथ तीन से दस साल तक की जेल की सजा हो सकती है। और चौथा प्रावधान यह कहता है कि यदि कोई व्यक्ति किसी अन्य धर्म में परिवर्तित होने के बाद शादी करना चाहता है तो उस व्यक्ति को शादी से दो महीने पहले डीएम से अनुमति लेनी होगी। अब इस अध्यादेश के द्वारा राज्य इस बात के लिए सक्षम हो जाता है कि अगर एक लड़की विवाह के उद्देश्य से अपने धर्म को बदलती है तो फिर ऐसे अंतरधार्मिक विवाहों की निगरानी कर सकती है और इस तरह के अंतरधार्मिक विवाह में शामिल व्यक्तियों को दंडित भी कर सकती है। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा जो अध्यादेश लाया गया है, उस अध्यादेश के द्वारा किसी महिला के धर्म परिवर्तन के पीछे की मंशा की जांच भी हो सकती है और राज्य को यह अधिकार मिल जाता है कि वह इस प्रकार के अंतर धार्मिक विवाह को रद्द भी कर सकता है। अगर राज्य यह पाता है कि इस विवाह का एकमात्र उद्देश्य धार्मिक रूपांतरण या धर्मांतरण था। अब जरा हम कुछ प्रश्नों पर विचार करते हैं। पहला प्रश्न तो यह कि यह जो अध्यादेश लाया गया है यह संवैधानिक प्रावधानों के प्रतिकूल है। आखिर ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि ना तो किसी कबीले के द्वारा, ना ही खाप पंचायत के द्वारा और निश्चित रूप से ही ना ही लोकतांत्रिक सरकार के द्वारा इस प्रकार का कोई भी कानून बनाया जा सकता है कि वह किसी व्यक्ति के व्यक्तिगत चुनाव को सही या गलत कहे। वहीं दूसरा प्रश्न देखिए क्या है। दूसरा प्रश्न यहां पर यह है कि पुलिस द्वारा विवाहों के इरादों की जांच करना भी गलत है। इसका क्या कारण है? इसका कारण यह है कि यह राज्य द्वारा विवाह को नियंत्रित करने का प्रयास है जो संवैधानिक रूप से गलत है, और अगर पुलिस के पास ऐसी शक्ति होगी तो फिर बड़े पैमाने पर इसके दुरुपयोग होने की भी संभावना होगी। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा यह जो अध्यादेश लाया गया है वह भारतीय संविधान द्वारा जो मूल अधिकार दिए गए हैं उसमें अनुचित हस्तक्षेप है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि यह एक वयस्क की स्वतंत्रता को बाधित करता है। किस प्रकार यह बाधित करता है कि एक वयस्क वह किसे जीवन साथी चुने और वह किसके साथ रहे, यह उसका व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार है। और अगर यह बात कही जाए कि यह अध्यादेश एक खास संप्रदाय के विरुद्ध है तो इसमें भी कोई गलती नहीं है। वह इसलिए क्योंकि बार-बार यह बात कही जाती है कि मुस्लिम पुरुषों के द्वारा भोली भाली हिंदू महिलाओं को लुभाया जाता है, उनसे विवाह किया जाता है, जिसका उद्देश्य बलपूर्वक उनका धर्म परिवर्तन करना होता है।
और काफी हद तक यह देश में राजनीतिक ध्रुवीकरण की स्थिति को उत्पन्न करता है। वहीं यह बात हमें याद रखनी चाहिए कि उत्तर प्रदेश, जहां पर कि अनुसूचित जाति की अच्छी खासी आबादी है और कई ऐसे उदाहरण देखे जाते हैं जहां पर कि अनुसूचित जाति के लोग बड़ी संख्या में बौद्ध धर्म को स्वीकार करते हैं, तो नया अध्यादेश कहीं ना कहीं इस प्रकार के बड़ी मात्रा में धर्मांतरण पर भी रोक लगाने का प्रयास हो सकता है। अब सरकार इस पर यह बात कहती है कि यह जो अध्यादेश लाया गया है वह महिला सुरक्षा के लिए उठाए जाने वाले कई कदमों में से एक कदम है, परंतु ऐसा लगता है कि यह कदम एक महिला के विश्वास के परिवर्तन पर केंद्रित है। मतलब ये कि महिला अपनी इच्छा से किसी दूसरे धर्म के पुरुष से विवाह नहीं कर सकती है, जो पितृसत्तात्मक विचारधारा का परिचायक है। और यह कहना कि इससे महिलाओं को संरक्षण प्राप्त होगा यह महिला के स्वनिर्णय पर एक प्रकार का प्रहार है। महिला के स्वनिर्णय पर यह प्रहार किसी खास जाति या धर्म से संबंधित नहीं है, कमोबेश यह सभी जाति एवं धर्म में दिखता है और इसी प्रहार की पराकाष्ठा है ऑनर किलिंग। और सबसे मजेदार बात यहां पर यह है कि जिस दिन यह अध्यादेश लाया गया उसी दिन इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने एक मामले की सुनवाई के दौरान यह बात कही कि दो वयस्क अपने साथी का चयन करने के लिए स्वतंत्र हैं और यह उनकी पसंद की स्वतंत्रता का अधिकार है कि वह किसके साथ रहना चाहते हैं और किसके साथ रहना नहीं चाहते हैं। अगर कानूनी विशेषज्ञों की हम बात करें तो उनका यह मानना है कि यह जो नया अध्यादेश उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा लाया गया है यह संवैधानिकता की कसौटी पर खरा नहीं उतर सकता, खासकर तब जब इसके प्रावधानों को अनुच्छेद 21 की कसौटी पर जांचा जाएगा। इस प्रकार हमने इस संपादकीय के माध्यम से हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा गैर कानूनी धर्मांतरण को रोकने से संबंधित जो अध्यादेश लाया गया उससे संबंधित जो विभिन्न प्रश्न खड़े हुए हैं उस पर हमने विचार किया है। ये रहा आज का प्रश्न। प्रश्न है कि गैर कानूनी धर्मांतरण पर रोक से संबंधित हालिया राज्य सरकार के कानून की समीक्षा करें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.